ये ये बनाई है मैंने लड्डू गोपाल के लिए कैप। अगर आप लोग भी बनाना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो देखिए मेरी पूरी वीडियो कैसे बनाई है मैंने लड्डू गोपाल के लिए बेहद सुंदर कैप।
देखिए फ्रेंड, आज मैं आप लोगों आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ एक कैप। मैं बना रही हूँ कान्हा जी के लिए कैप। ये देखिए मैंने ये ओसवाल का ऊन लिया है, ओसवाल कंपनी का है। और मैंने इसमें टोटल डाल दिए हैं ट्वेंटी टू फंदे, यानी कि बाईस फंदे। ये है फाइव और सिक्स नंबर के कान्हा जी के लिए। और अगर आपके कान्हा जी का साइज़ बड़ा है तो आप फंदे बढ़ा सकते हैं और साइज़ छोटा है तो फंदे कम कर सकते हैं, क्योंकि मेरे जो लड्डू गोपाल हैं वो फाइव नंबर के हैं तो उनके लिए मैं ट्वेंटी टू फंदे डाल रही हूँ। अब हमने इसको कैसे बिनना है, देखिए ट्वेंटी टू फंदे डालने के बाद अगर किसी को फंदे डालने नहीं आते तो मैंने डिस्क्रिप्शन में, आप डिस्क्रिप्शन में चेक कीजिए, उसमें मैंने फंदे कैसे डालते हैं करके लिंक अपलोड किया है और वीडियो अपलोड किया है, उस लिंक को क्लिक करके आप वीडियो देख सकते हैं। और आप चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही ऑल के बटन पर क्लिक करें, जिससे कि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच जाए। अब देखिए अब इसको कैसे बनाना है वो बताती हूँ। तागा अपनी तरफ, सिलाई अपनी तरफ, इस तरीके से उल्टा बिनना है हमको। ये देखिए काफ़ी सुंदर कैप बनने वाली है कान्हा जी की। मैंने रेड कलर इसलिए चूज किया है, रेड कलर इसलिए लिया है क्योंकि देखो बच्चों पर रेड कलर काफ़ी खिलता है, तो लड्डू गोपाल पे भी ये रेड कलर काफ़ी अच्छा लगेगा। देखिए इस तरीके से तागा अपनी तरफ, सिलाई अपनी तरफ करके हमने उल्टी उल्टी सिलाई आगे से भी बनानी है और बैक साइड से भी बनानी है। और बैक साइड से भी हम बनाएंगे उल्टी उल्टी बिनाई। तागा अपनी तरफ कीजिए, सिलाई अपनी तरफ कीजिए। देखिए मेरे one two three, three row आगे से और वन टू थ्री रो पीछे से कंप्लीट हो चुके हैं। तो अब थ्री रो आगे से और थ्री रो पीछे से कंप्लीट करने के बाद, मतलब सिक्स रो कंप्लीट करने के बाद अब हम क्या करेंगे, सीधी बुनाई बनाएंगे। देखिए तागा पीछे, सिलाई पीछे, एक एक, इस तरीके से हम सीधा बिनेंगे। तागा पीछे, सिलाई पीछे। देखिए स्टेप बाय स्टेप बता रही हूँ, ध्यान से देखिए, आसानी से आप लोगों को समझ में आ जाएगा। देखिए बेहद सुंदर कैप बनने वाली है लड्डू गोपाल की।
ये देखिए, ये बना दिया मैंने। और बैक साइड इसको बनाएँगे हम उल्टा। देखिए, तागा अपनी तरफ़, सिलाई अपनी तरफ़, इस तरीके से। बैक साइड उल्टा ही बिनना है। ये तागा अपनी तरफ़, सिलाई अपनी तरफ़। पूरा रो कंप्लीट करती हूँ। देखिए, लड्डू गोपाल की कैप को और सुंदर बनाने के लिए ये लाई हूँ मैं पतली क्रोशिया, साथ में मोती। ये देख सकते हैं, ये ज़ीरो नंबर की क्रोशिया, ये तागे वाली टेन पतली क्रोशिया मिल जाती है मार्केट में। पतली वाली है जिससे हम तागा काटते हैं। आप मार्केट से ले लीजिए। मैं लाई थी इसको पंद्रह रुपये का क्रोशिया। अब देखिए, अब इसमें हम मोती कैसे परेंगे? ये मोती है, देखिए इस तरीके से हमने मोती के अंदर इसको डालना है और तागे को इस तरीके से बाहर निकालना है। ये देखिए, निकाल लिया तागा बाहर। ये इस तरीके से करके ये तागे को इसमें ले लीजिए, आगे वाले फंदे में ले लीजिए तागे को और यहाँ दो का एक कर दीजिए, क्योंकि तागा लेने से वो फंदा बढ़ जाता है ना। तो इस तरीके से ये देखिए, इस तरीके से ये देखिए एक मोती अटैच कर दिया, फिर वन थ्री फोर। पहले भी हमने फोर फंदे बिने थे, मोती अटैच किया था, अब फोर फंदे बिन लिए, फिर एक मोती फिर अटैच कर लेंगे हम। ये ये रहा मेरा मोती, मोती डाल दिया हमने इस तरीके से क्रोशिया के अंदर और ये तागे को इस तरीके से क्रोशिया के अंदर से हम निकाल लेंगे। निकाल लिया, क्रोशिया के अंदर से निकाल के आगे डाल देंगे और इस तरीके से दो का फिर एक कर लेंगे, क्योंकि वो वो मोती निकालने से एक फंदा जो बढ़ जाता है, फिर यहाँ दो का मतलब उसको भी और आगे वाले फंदे को भी दो का एक कर लेंगे तो वो फंदा कम हो जाएगा, मतलब बराबर लेवल में आ जाएगा। ये देखिए, दो फंद मोती अटैच कर लिए, फिर एक दो तीन चार, अब चार फंदा बिनने के बाद एक मोती फिर अटैच कर देंगे। ये रहा मोती, मोती के अंदर डालो क्रोशिया। ये पतला वाला क्रोशिया होता है, आसानी से चला जाता है क्योंकि तागा काटने वाला क्रोशिया होता है, बेहद पतला होता है। देखिए इस तरीके से बाहर निकाल लीजिए मोती से तागे को और तागे को डाल दीजिए आगे वाली सिलाई में इस तरीके से। फिर इस तरीके से पीछे से देखिए दो फंदे ले लीजिए, मतलब एक जो मोती पिरोया था वो वाला, एक उसके आगे वाला फंदा, फिर दो का इस तरीके से एक कर लीजिए ये। फिर चार फंदे फिर बिन लीजिए। तो चार फंदे बनने के बाद फिर एक मोती हम फिर अटैच कर लेंगे। ये रहा मोती, मोती के अंदर डाल दो क्रोशिया और यहाँ से तागे को मोती के अंदर से इस तरीके से आप बाहर निकाल लीजिए। हम उल्टा ही बिनेंगे, तागा अपनी तरफ, सिलाई अपनी तरफ करके ये।
इस तरीके से पूरी रो उल्टा ही कंप्लीट करेंगे। फिर आगे की साइड हमने सिलाई पीछे, धागा पीछे करके सीधा ही बिनना है। ये इस तरीके से कंप्लीट करके दिखाती हूँ। मेरे लड्डू गोपाल की कैप बन के रेडी हो चुकी है। अब इसकी लेंथ आपको बता देती हूँ। पहले तो मैंने सिक्स फंदे उल्टी उल्टी बनाई हुई, तीन आगे से तीन पीछे से, और फिर मैंने सीधी सिलाई स्टार्ट की। आगे से सीधी बनाई लेकिन बैक साइड से पूरा उल्टी उल्टी बिनाई बनाई। तो इसकी टोटल लेंथ देखिए, टोटल लेंथ है दो इंच, दो इंच टोटल लेंथ है। अब क्या करेंगे हम, अब हमारे जितने भी ये फंदे हैं उनको हम सुई की सहायता से एक कर लेंगे। अब ये देखिए आप, ये जितने भी फंदे हैं इनको इस तरीके से मैंने सुई में धागा डाल लिया और सारे फंदे हम सुई में ले लेंगे। पूरे फंदों को हमने सुई में ले लेना है। सारे फंदे हमने सुई में ले लिए, ठीक हो गया। अब इस तरीके से हम ये देखिए पहले एक फ्लावर बनाएंगे हम ऊपर के लिए। कान्हा जी को येलो कलर भी काफ़ी पसंद होता है, इसीलिए मैं कान्हा जी का जो कैप का ऊपर का फ्लावर कैप तो मैंने रेड कलर की बना दी, लेकिन जो ऊपर का फ्लावर है वो येलो कलर का बना रही हूँ। इस तरीके से आप येलो कलर को हाथ में मेड़ लीजिए। इस तरीके से मैंने अपने फिंगरों में येलो धागा मेड़ लिया, ये भी ऊन ही है। ये देखिए इस तरीके से मेड़ने के बाद, इस तरीके से मेड़ने के बाद इसके बीच से हम कट कर लेंगे। ये देखिए बीच से हमने कट कर लिया। अब नीचे से इस तरीके से ये बीच से कट करने के बाद अब हम इसको यहाँ लगा लेंगे। ये लगाने के बाद एक नॉट लगा लेंगे। पहले सुई से इस तरीके से यहाँ कट कर लेते हैं, सुई को निकाल लेते हैं धागे के अंदर से। ये सुई निकाल दी और इनमें गांठ लगा दीजिए यहाँ।
इस तरीके से हमने गांठ लगा देनी है। ये कैप का फ्लावर रेडी है ऊपर और यहाँ गांठ टाइट से लगा लीजिए जिससे कि हमारा फ्लावर निकले ना। ये देखिए, ये कर लिया। आप इस तरीके से कैप को उल्टा कर लीजिए। कैप को उल्टा कर लिया हमने और इसमें एक गांठ फिर लगा लीजिए। जो एक्स्ट्रा तागा है थोड़ा बड़ा, इसको आप कट कर लीजिए। अब देखिए, अब जो मैंने यहाँ तागा छोड़ा था ऊपर फंदों में से, उसमें हम सुई डाल लेंगे, सुई में तागा डाल लेंगे। और अब हम क्या करेंगे, अब इसको हम सिल लेंगे। जो नीचे का एक्सरा है फंदे डालने वक्त का तागा, उसको भी हम कट कर लेंगे इतना, बाकी को हम ऊपर को सिल लेंगे। ये देखिए अब अब हम इसको सिल लेंगे। काफ़ी अच्छी <clears throat> कान्हा जी की कैप बनके रेडी होने वाली है अभी मेरी। देखिए आप आप लोग भी ऐसे ही बनाइए, क्योंकि जिस तरीके से हम अपने बच्चों के लिए बनाते हैं, लड्डू गोपाल भी एक बाल रूप है, तो हमने लड्डू गोपाल के लिए भी जाड़ों में यानी कि समर सीजन में हमने ऊलन कपड़े ही पहनाने चाहिए। और लड्डू गोपाल के लिए मैंने काफ़ी अच्छा शॉल भी बना के रखा है, तो उसका भी मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक अपलोड कर दूँगी, वो भी आप देख के अपने लड्डू गोपाल के लिए बना सकते हैं। ये तरीके से तरीके से हमने सिल लिया। अब जो हमारे ये तागे हैं, इनको हम इस तरीके से क्रोशिया की सहायता से अंदर को, ये अंदर को छिपा लेंगे इस तरीके से, जिससे दिखे ना हमें तागे। ये इसको भी आप थोड़ा ऊपर ऊपर को ले लीजिए इस तरीके से, जिससे कि कैप खुले ना और कैप काफ़ी मजबूत रहे। ये देखिए, ये रेडी है मेरी लड्डू गोपाल की कैप। देखिए काफ़ी सुंदर लग रही है। और फ्लावर को भी थोड़ा हम बराबर कर लेते हैं, क्योंकि कहीं पर ऊपर कहीं पर नीचे हुए हैं।
ये देखिए मेरे लड्डू गोपाल की कैप बन के रेडी है। अब पहना के दिखाती हूँ आपको मैं लड्डू गोपाल को।
देख सकते हैं आप लोग, लड्डू गोपाल को कैप एकदम फिट आई है और काफ़ी सुंदर लग रही है। इस तरीके से आप भी बना सकते हैं अपने लड्डू गोपाल के लिए बेहद सुंदर कैप और बेहद जल्दी तैयार हो जाती है, सिर्फ़ आधे घंटे में कैप तैयार हो जाती है।